हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे,और आज हम लोग इन छोटे मछलियों की करी आपको बनाकर दिखाएंगे। सही तरीके से बनाने पर यह बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बहुत कम मसालों के साथ झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इन मछलियों को अच्छे से वॉश करने के बाद इस पर एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच नमक डाल के इन मछलियों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक कढ़ाई पर सरसों का तेल लेंगे। ऑयल को एकदम अच्छे से हीट कर लेना है और फिर गैस के फ्लेम को लो मीडियम पर रखकर इसमें हम थोड़े-थोड़े मछलियों को डालेंगे। एक बार में उतना ही मछली डालेंगे जितना कि ऑयल पर अच्छे से डूबे हुए रह सके। मीडियम आंच पर फ्राई करते हुए इसको हम 30 से 40 सेकंड में हल्के हाथों से धीरे-धीरे पलट देंगे ताकि ये अच्छे से दोनों तरफ फ्राई हो सके। फ्राई होने के बाद गैस के फ्लेम को कम करें और इसे कढ़ाई में से निकाल कर अलग रखें। फ्राई किए सारे मछलियों को जब हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे तब फिर से गैस के फ्लेम को लो मीडियम पर रखकर इसी तरह से बाकी बचे मछलियों को भी फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं सारे मछलियों को हमने फ्राई करके रख लिया है। पूरे 500 ग्राम मछली लिया था हमने, उस हिसाब से हम इसके मसालों को भी तैयार करेंगे। एक ग्राइंडर के जार पे 1 टेबलस्पून सरसों लेंगे, साथ में 3 गांठ छिली हुई लहसुन और 7 से 8 हरे मिर्च, थोड़ा सा पानी मिलाकर मसालों को पीस लेंगे। देख सकते हैं मसाला पेस्ट तैयार हो चुका है। मछलियों को फ्राई करने के बाद कढ़ाई में जो बची हुई ऑयल है उस पर हम 1 पिंच हींग ऐड करेंगे। 3 मीडियम साइज़ के पतले कटे हुए प्याज को डालेंगे और प्याज को हम मीडियम आंच पर ही 3-4 मिनट फ्राई कर लेंगे। छोटी मछलियों के साथ प्याज थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, इसलिए हमने 3 प्याज को काटकर इसे अब फ्राई कर रहे हैं। प्याज को अच्छे से फ्राई करने के बाद इस पर हम 1 बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, दो मीडियम आकार के कटे हुए टमाटर को डालेंगे और अब इसे हम प्याज के साथ में दो मिनट फ्राई कर लेंगे ताकि टमाटर जो है वो थोड़े से पक सके। अब इसके साथ में हम मसाला पेस्ट को डालेंगे। साथ में एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और अब इन सभी चीज़ों को हम मीडियम आंच पर तीन से चार मिनट पकाएंगे, क्योंकि सरसों वाले मसाले जो होते हैं उसे ज़्यादा देर पकाने से ये खाने में कड़वा लगने लगता है, इसलिए मसालों को तीन से चार मिनट ही पकाना है। मसालों को तीन चार मिनट पकाने के बाद इस पर अभी हम एक गिलास पानी ऐड कर रहे हैं। गैस के फ्लेम को फुल कर लें और मसालों के साथ मिक्स करते हुए थोड़ा सा उबलने दें। अपने मसालों के हिसाब से इस पर हमें पानी ऐड करना है, क्योंकि एकदम पतली वाली करी जो है हम इन छोटी मछलियों के लिए तैयार कर रहे हैं। आप अगर इसे मसालेदार या इसके ग्रेवी को गाढ़ा करेंगे तो ये खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। देख सकते हैं इस पर हमने टोटल तीन गिलास पानी को डाला है और अब हमारी करी बिल्कुल पतली बनकर तैयार हो चुकी है। कुछ देर उबालने के बाद अब इसके साथ में हम फ्राई किए हुए मछलियों को डाल देंगे। चम्मच से हल्का हल्का मछलियों को डीप कर देंगे और करी के साथ में इसे लो मीडियम फ्लेम पर ही एक मिनट पकने देंगे। एक मिनट पकाने के बाद अब गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और अब ये छोटी मछलियों की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।